हेलो फ्रेंड, आपके अपने चैनल Standard Food Sita में आप सभी का स्वागत है। तो हम आप लोगों के साथ जो शेयर करेंगे पंजाब की मशहूर रेसिपी जो कि इतनी टेस्टी लगती है, बच्चे और बड़े सभी बहुत ही प्यार से इसको खा लेते हैं। जब आपने घर पर मेरी तरीके से बनाकर तैयार करेंगे, एक प्लेट बहुत ही महँगी आती है, पर अपने घर पर आसानी से बनाकर खा सकते हैं, बहुत ही टेस्टी भी लगती है और हेल्दी भी होती है। ये छाछ से हमने बनाकर इसको तैयार किया, बहुत ही टेस्टी और अमेजिंग रेसिपी है। हमारा वीडियो आप लोगों को थोड़ा भी पसंद आए तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब लाइकन को प्रेस कीजिएगा, जिससे कि हमारी वीडियो की नई नई जानकारी आप लोगों तक पहुंचती रहे। तो चलते हैं अपनी रेसिपी की तरफ। यहाँ पर हमें सबसे पहले बेसन लेना है। दो कप के अकॉर्डिंग हमने बेसन लिया है, आप चाहें तो अपनी फैमिली के अकॉर्डिंग बेसन ले सकते हैं। और बेसन में हमें थोड़ी सी अजवाइन डालनी है, थोड़ा जीरा डाल देना है, स्वाद अनुसार नमक ले लेना है और थोड़ी सी लाल मिर्च पाउडर, थोड़ी सी हल्दी पाउडर, जिससे कि ये कलरफुल बनकर तैयार होगा। अब सारे मसालों को और बेसन को अच्छे से हमें मिक्स कर लेना है, जिससे कि सारे मसाले और हमारा बेसन अच्छे से इसमें मिक्स हो जाए। इसका तेल बहुत ही अच्छा आता है। इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालकर हमें गाढ़ा थिक बैटर ही बनाना है, जैसे हम पकौड़ियाँ चुआने के लिए बनाते हैं वैसे ही इनकी हमें पकौड़ियाँ बनानी है, तो इसलिए थिक बैटर हमें चाहिए। अब बैटर हम थोड़ी देर के लिए फूलने के लिए रख देंगे। यहाँ पर हमें मसाला तैयार करना है। अगर लहसुन प्याज खाते हैं तो लहसुन प्याज इसमें ले सकते हैं, नहीं खाते हैं तो इसको स्किप भी कर सकते हैं। आप खाली मसाले से ही बनाकर इसको खा सकते हैं। यहाँ पर हमने थोड़ा सा खड़ा मसाला डाला है, काली मिर्च और एक इलायची और थोड़ा सा हमने खड़ा साबुत जीरा डाला है। इसको हमें बैटर बनाना है अगर लहसुन प्याज खाते हैं तो, और नहीं तो खाली ये मसाले। हल्दी पाउडर यहाँ पर दो चम्मच लिया है, लाल मिर्च पाउडर और धनिया पाउडर अपने हिसाब से अपनी ले सकते हैं। यहाँ पर हमने दो छोटे चम्मच धनिया डाला है। धनिया ज़्यादा डालेंगे तो ज़्यादा ही टेस्टी बनकर तैयार होगी। अब इनमें थोड़ा सा पानी डालकर हमें बैटर बनाकर तैयार कर देना है। अब यहाँ पर हमने छाछ ली है, वो एक लीटर के अकॉर्डिंग है। अब इसको हमें अलग कर लेना है, थोड़ी छाछ हमें अलग निकाल देनी है, अगल बाउल में निकाल कर रख देनी है। अब यहाँ पर हमें बेसन दोबारा से फेंट लेना है, जिससे कि ये परफेक्ट बेसन तैयार हो जाए। जब थोड़ी देर ऐसे रख देते हैं उसके बाद फेंटते हैं तो अच्छा ही बहुत ही बढ़िया बनकर तैयार हो जाता है। पानी में डालकर देखेंगे कि बिल्कुल ये ऊपर आ जाती है, तो इसी की यही पहचान है कि हमारा बेसन परफेक्ट तैयार हो चुका है या नहीं। तो कढ़ी बनने के लिए बहुत ही परफेक्ट बेसन हमारे पास तैयार हो चुका है। इसको हमें अच्छे से मिक्स करके और उसकी छोटी छोटी बॉल्स में बनाकर तैयार कर लेनी है पकौड़ियाँ। यहाँ पर कढ़ाई ली है, कढ़ाई में तेल लिया है और अच्छे से गर्म होने के बाद ही हमें छोटी छोटी पकौड़ियाँ बनाने हैं, क्योंकि जब फूलती हैं तो बहुत बड़ी बड़ी हो जाती हैं, क्योंकि इतना अच्छा हमने बेसन फेंट कर तैयार किया था। ऐसे ही आप लोग भी अपने घर पर फेंट कर इसकी अच्छी अच्छी बोल बना लेने हैं पकौड़ियाँ और ऐसे ही फ्राई कर लेनी है। गोल्डन होने तक इनको हमें अच्छे से उलट पुलट कर फ्राई करना है। ऐसे ही हमें फ्राई करके अलग एक प्लेट में निकाल कर रख देनी है। अब दोबारा से भी ऐसी प्रकार से हमें सारी पकौड़ियाँ तैयार कर लेनी है।
ऐसे ही सारी पकौड़ियों को तैयार हो चुकी हैं, आप देख सकते हैं बहुत ही टेस्टी। ऐसे भी खा सकते हैं, पर हमने यहाँ पर कढ़ी बनाई है तो इसलिए हमें इस जितनी पकौड़ी हमारी बनकर तैयार हो चुकी है इनको हमें मट्ठे में डाल देना है, जिससे कि इनका जो है वो अच्छे से सूख जाएगा और बहुत ही टेस्टी बन जाएगी कढ़ी। अब यहाँ पर हमने दो चम्मच लिया है ग्रेवी बनाने के लिए बेसन। बेसन में हमें थोड़ा पानी डालकर अच्छे से इसके बल्स निकाल देने हैं, जिससे कि इसमें गिल्टी वगैरह ना रहे। अब अच्छे से इसको फेंट लेना है। फेंटने के बाद इसमें हमें जो बची हुई हमारी छाछ थी उसको इसमें डाल देना है। अपनी जितनी ग्रेवी रखनी है उतने हिसाब से हमें यहाँ पर छाछ और पानी मिलाकर उतना ही बैटर हमें तैयार कर लेना है। अब इतनी हमारी फैमिली के अकॉर्डिंग बैटर तैयार हो चुका है। अब यहाँ पर हमने जो लहसुन प्याज का बैटर था और यहाँ पर हल्दी मसाले का था, दोनों को हमें अच्छे से डालकर भून लेना है, जिससे कि हल्दी और लहसुन अच्छे से पक जाएँ। मसाला अच्छे से पकने के बाद ही हमें डालना है। यहाँ पर हमने एक चम्मच नमक लिया है, आप चाहे तो अपने स्वाद अनुसार नमक ले सकते हैं और धीमी धीमी आंच पर इनको हमें पका लेना। अब जो हमारी हल्दी अच्छे से बन चु पक चुकी थी उसी में हमें ये बैटर डाल देना है। बैटर डालने के बाद हमें अच्छे से इसको चलाते हुए पका लेना है धीमी आंच पर, जिससे कि ये अच्छे से नीचे से पक जाए। अब जब बबल्स आने लगेंगे तो ऐसे उठा उठा कर हमें पका लेना है, जिससे कि ये कढ़ी हमारी बाहर ना आए। ज़्यादातर बड़े बर्तन में ही हमें कढ़ी बनानी चाहिए। हमारे पास कढ़ाई बहुत छोटी थी, इसलिए हम उठा उठा कर इसको बना रहे हैं। और अब हमारी कढ़ी बनकर तैयार हो चुकी है। इसी में हमें बची हुई पकौड़ियाँ डाल देनी है। दस से पंद्रह मिनट के लिए हमें इन रेसिपी में लगता है। पहले हमें इसको अच्छे से ग्रेवी बनाकर तैयार करनी होती है, उसके बाद इसमें ये पकौड़ियाँ डाल देनी है। अब इसको हम दो से तीन मिनट के लिए अच्छे से पकाएंगे, उसके बाद इनको हमें निकाल लेना है। ऐसे ही धीमी आंच पर इसको पकाकर हमें रख देना है। अब हमारी कढ़ाई परफेक्ट परफेक्ट बनकर तैयार हो चुकी है। यहाँ पर हमने पैन लिया है, पैन में थोड़ा सा तेल लिया, थोड़ा जीरा लिया है और थोड़ी सी अजवाइन ली है अच्छे से चटकने के लिए इसको छोड़ देना है। यहाँ पर हमने मेरे घर पर कढ़ी पर मिर्चें ज़्यादा खाए जाते हैं तो इसीलिए हम लाल मिर्च भून रहे हैं और इनको हमें अलग निकाल देना है और इसके ऊपर हमें फ्राई कर देना है। फ्राई करी हुई कढ़ी की स्वाद ही बहुत ही अलग होता है। हमारी तरह से अपने घर पर इसको बनाकर ज़रूर ट्राई कीजिए। कमेंट में बताना बिल्कुल ना भूलिएगा कि हमारी कढ़ी की रेसिपी आप लोगों को कैसी लगी। अब यहाँ पर हम इसे चावल के साथ ले रहे हैं। बहुत ही टेस्टी लगती है कढ़ी चावल की रेसिपी। हमें तो बनाते ही मुँह में पानी आ जाता है, इतनी टेस्टी लगती है कढ़ी। आइए हमारे साथ इसको कढ़ी पकौड़े ट्राई कीजिएगा, इतने टेस्टी बनकर तैयार हो चुके हैं। और वीडियो पसंद आई तो लाइक शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। मिलते हैं ऐसी नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।